नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Healthy Indian Kitchen में। आज हम आपको बताएँगे एक ऐसी रेमेडी जिसके इस्तेमाल से आप अब बालों से जुड़ी हुई किसी भी तरह की कोई भी समस्या हो, उसको बिल्कुल ठीक कर सकते हैं। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, बालों में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस रहती है, स्कैल्प पे ईचिंग बहुत होती है, डैंड्रफ बहुत होता है, बाल सफ़ेद हो गए हैं, बालों की ग्रोथ अच्छी नहीं होती है या गंजापन आ गया है, या फिर बाल बहुत ज़्यादा पतले हैं, उनमें बिल्कुल भी चमक नहीं है, तो इसके लिए आज आपके साथ एक ऐसा घरेलू नुस्खा शेयर करेंगे जिसके इस्तेमाल से बालों से जुड़ी हुई सारी परेशानियाँ आपकी दूर हो जाएँगी। वीडियो अगर आपको अपने काम की लगे, पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड बटन को दबा के सब्सक्राइब करें। आज के इस घरेलू नुस्खे को बनाने के लिए जो पहला इंग्रेडिएंट हम इस्तेमाल करेंगे वो है एलोवेरा। आप सामने देख सकते हैं कि मैंने टब में काफ़ी सारा एलोवेरा लगा रखा है और इसे लगाना बेहद आसान है। अगर आपके पास इसका एक डंठल भी है ना तो बहुत आसानी से आप इसे काफ़ी सारा उगा सकते हैं, क्योंकि इसके एक डंठल से ही काफ़ी सारी इसकी जड़ें जो है वो उग जाती हैं और बहुत ज़्यादा फैल जाता है ये। इसको बहुत ज़्यादा केयर की ज़रूरत भी नहीं होती, ना ज़्यादा पानी चाहिए होता है, ना ही ज़्यादा किसी तरह की केयर चाहिए होती है और ये बहुत आसानी से गमले में हो जाता है। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा मात्रा में मैंने लगा रखा है। ये जो है बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, इसके बहुत ही अद्भुत फ़ायदे हैं पूरे शरीर के लिए, सिर्फ बालों के लिए नहीं, सभी के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। तो यहाँ पर आपने लेना है इसके डंठल को इस तरीके से काट लेना है। मैं आपको काट कर दिखा रही हूँ सामने। इस तरीके से आपने इसके जो डंटियाँ होती हैं उनको काट कर अलग कर देना है। ये देख सकते हैं कितना फ्रेश और बढ़िया इसके अंदर से जेल निकल रहा है। एकदम फ्रेश पत्तियाँ आपने काट कर लेनी है। यहाँ पर जो पैकेट वाला जो एलोवेरा जेल होता है, यानी कि जो मार्केट में मिलता है, वो वाला यहाँ पर आपको इस्तेमाल नहीं करना है। आपने लेना है फ्रेश एलोवेरा, तभी आपको ये जो नुस्खा है वो अच्छे से काम करेगा, फ़ायदा देगा, क्योंकि एलोवेरा के अंदर विटामिन ए, बी और विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, जो कि आपके बालों के लिए बहुत अच्छा होता है। बहुत कम लोग जानते हैं कि एलोवेरा में 96% तक पानी होता है, जो कि आपकी बालों की ग्रोथ को बढ़ाता है, सिल्कीनेस लेकर के आता है बालों में और आपकी स्कैल्प को हाइड्रेट रखता है, डैंड्रफ नहीं होता है आपकी स्कैल्प में और ब्लड सर्कुलेशन को एक्टिवेट करता है, जिसकी वजह से आपको hair fall नहीं होता है और गंजापन नहीं आता। तो अब जो है इन्हें अच्छे से धुल कर साफ़ कर लेना है आपने। तो ये देखिए मैंने पानी से इन्हें धुल कर अच्छे से साफ़ कर लिया है। मैं और भी बहुत सारी रेमेडीज़ इससे बनाती रहती हूँ। तो यहाँ पर हम सिर्फ दो डंठल का इस्तेमाल करेंगे, बाकी मैं निकाल कर एक साइड रख दूँगी। तो ये देख सकते हैं मैंने दो डंठल ले लिए हैं। अब आपने एक साइड से इसका छिलका जो है वो रिमूव कर देना है। कुछ इस तरीके से पतला पतला छिलका आपने उतार देना है और इसे छोटे छोटे टुकड़ों में इस तरीके से काट लीजिए। आपने छोटा छोटा काट लेना है इसको। बहुत ज़्यादा हेल्दी रखता है आपके बालों को। मैं आपको दो तरीके बताऊंगी इसे इस्तेमाल करने के, जिससे आप जो है इसके फ़ायदे ले सकते हैं। आप एक मिक्सी का जार लेंगे, बिल्कुल साफ़ होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखें आप, और इन टुकड़ों को डाल देंगे उसमें। दूसरा जो इंग्रेडिएंट हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे वो है प्याज।
आपने यहाँ पर एक प्याज का इस्तेमाल करना है, छिलका ऊपर से हटा दें और इसे लंबा लंबा काट लीजिए। प्याज में काफ़ी अधिक मात्रा में सल्फ़र होता है, जो कि आपकी बालों की जड़ों को पोषण देता है, आपके बालों की लंबाई बढ़ाने में आपको काफ़ी मदद करता है, एंटीबैक्टीरियल होता है। और इसी वजह से आप जब इसे लगाते हैं तो ये जो है आपके बालों को गिरने से रोकता है, रूसी को कम करता है और जो आपकी जो स्कैल्प है उस पर अगर किसी तरह का इन्फेक्शन है तो उसको भी दूर करता है। तो प्याज को लंबा लंबा काट लिया है मैंने और अब इसे जो है हम डाल देंगे एलोवेरा के साथ ही मिक्सी के जार में ही। अगला जो इंग्रेडिएंट हम यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे वो है कैस्टर ऑयल यानी कि अरंडी का तेल। इस तेल की वजह से आपकी स्कैल्प जो है वो बहुत हेल्दी रहती है, क्योंकि इसमें काफ़ी अधिक मात्रा में लिकोनोलेइक एसिड पाया जाता है, जो कि आपके जो स्कैल्प है उसके रक्त के संचरण को बढ़ाता है, एक्टिवेट करता है स्कैल्प को, जिससे आपके बालों की ग्रोथ अच्छी होती है। तो एक छोटा चम्मच हम यहाँ पर डालेंगे कैस्टर ऑयल। अगला जो इंग्रेडिएंट है वो तो बिल्कुल रामबाण है आपके बालों के लिए, चाहे कितने भी सफ़ेद बाल हो उन्हें काले करने में भी मदद करेगा, ग्रोथ अच्छी होगी, इन्फेक्शन को दूर करेगा और इसी के साथ बालों को बहुत अच्छी शाइन लेकर के आएगा। तो वो है आंवला। आंवला एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है, इसी वजह से आपके बालों के लिए बहुत अच्छा है, स्कैल्प के लिए बहुत अच्छा होता है। इसमें विटामिन सी और ए भरपूर मात्रा में होता है। तो यहाँ पर मैंने दो आंवले इस्तेमाल किए हैं, इन्हें काट कर अच्छे से पीस लेना है, इसमें पानी का इस्तेमाल आपको बिल्कुल नहीं करना है। तो अब यहाँ पर जो है हम इसे छान लेंगे। ये थोड़ा सा थिक पेस्ट बनकर तैयार होता है, लेकिन जब आप इसे चम्मच से छानेंगे तो ईजिली इसका जो रस है वो नीचे निकल जाता है। इसका जो पल्प है इसका भी हम इस्तेमाल करेंगे, लेकिन पहले हम मैं इसे अच्छे से छान लेती हूँ ताकि इसका जो रस है वो नीचे निकल कर इकट्ठा हो जाए। तो कुछ इस तरीके से हम सारे के सारे पल्प को छान कर तैयार करेंगे। आप देख सकते हैं काफ़ी सारा रस नीचे निकल आया है और ऊपर रह गया है पल्प। अब आपको बताती हूँ कि इस पल्प को आपने कैसे इस्तेमाल करना है। आप अपने बालों को हेल्दी बनाने के लिए जो मार्केट में महँगे महँगे पैक लेकर के आते हैं उनसे कहीं ज़्यादा बेहतर ये पैक होता है। जिस दिन आप ये बनाएँगे सारी चीज़ें उसी दिन आपने इस पैक को अपने बालों में लगाना है। बालों की जड़ों में अच्छे से लगा लीजिए बढ़िया तरीके से और एक से डेढ़ घंटे के लिए बालों में रखिए और उसके बाद नॉर्मल माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को धुल दीजिए। आपको बहुत बेहतरीन रिजल्ट इंस्टेंट देखने के लिए मिलेंगे। और जो इसका रस है उसका कैसे इस्तेमाल करना है वो भी मैं आपको बताऊँगी। इस रस को आप जो है फ्रिज में एक से डेढ़ हफ्ते तक रखकर इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ध्यान रखना है जब भी इस्तेमाल करना हो इसे ठंडा इस्तेमाल ना करें, निकाल कर थोड़े टाइम पहले बाहर रख दें, उसके बाद जब नॉर्मल टेम्परेचर का हो जाए तब आपने इसका इस्तेमाल करना है। कभी भी ठंडा आपने ये रस जो है अपने सर पर अपने बालों की जड़ों में नहीं लगाना है। तो थोड़ा सा आपने ये थोड़े अमाउंट में लेना है और एक कॉटन की मदद से बालों की जड़ों में आपने इसको लगाना है और लगभग तीन घंटे के लिए छोड़ दीजिए बालों की जड़ों में। उसके बाद नॉर्मल पानी से वॉश कर दीजिए। अगर आप जो है नहीं कर सकते हैं, मतलब आपको स्मेल आती है किसी तरीके की, हालाँकि नहीं आती है आंवले की वजह से कोई स्मेल, लेकिन अगर आपको लगता है कि प्याज की हल्की फुल्की स्मेल आ गई है, आपको शैम्पू करना है, तो कोई भी माइल्ड शैम्पू कीजिए।
या फिर आप चाहें तो मुल्तानी मिट्टी से भी आपके सर को धुल सकते हैं। अगर आप ऐसा जो है सिर्फ एक महीने तक कर लेते हैं, यानी कि चार हफ्ते अगर आप ऐसा कर लेते हैं, हफ्ते में दो बार आपने इस रस का इस्तेमाल करना है अपने बालों में और जो पैक है उसे एक बार लगाना है। तो अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपके बालों में आपको अमेजिंग रिजल्ट्स देखने के लिए मिलते हैं। इंस्टेंट फ़ायदा करना शुरू कर देता है, पहली वॉश से ही आपको फ़र्क दिखाई देना शुरू हो जाएगा। बालों में सिल्कीनेस आएगी, बाल बहुत अच्छे होंगे, ग्रोथ अच्छी होगी, बिल्कुल भी सफ़ेद बाल आपके नहीं होंगे, बाल झड़ेंगे नहीं बिल्कुल भी। और ये मैंने खुद यूज़ किया है, बहुत इफ़ेक्टिव है, आप इसे ज़रूर कीजिएगा। अगर वीडियो अपने काम की लगी है, पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। लेकिन हाँ, एक बात का ध्यान रखना है कि इसको आपने जो है एक से डेढ़ हफ्ते का आप फ्रिज में बनाकर रख सकते हैं, इससे ज़्यादा मात्रा में ना रखें, किसी कांच की शीशी में ही रखें। और इस बात का भी ध्यान रखें कि जब आप इसे इस्तेमाल करें तो ये बिल्कुल भी ठंडा ना हो, नॉर्मल टेम्परेचर का हो, और रात को लगा कर नहीं सोना है आपने इसको, इस बात का भी ध्यान रखें। आप दिन में ही लगाइए, जब आपने वॉश करने हैं बाल उससे दो तीन घंटे पहले लगा लीजिए और उसके बाद वॉश कर दीजिए। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.